कहता है ए बी सी की बात कर रहा है, ए B and C तीनों मिलकर एक बिजनेस चला रहे हैं, partnership है उनकी। और कहता है ए जो है दस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट करता है, बाकी इनका कितना इन्वेस्टमेंट हुआ ये हमें मालूम नहीं है। और कहता है जब शेयर का डिस्ट्रीब्यूशन होता है कुल मिला के वन थाउजेंड रुपीज का इनको बेनिफिट होता है, और इस वन थाउजेंड में ए को मिलता है ये बताता है पांच सौ रुपए मिले, और बी को बताता है शायद तीन सौ रुपए मिले। तो इट मीन्स क्या है, इन दोनों को कुल मिला के मिले आठ सौ रुपए। तो रिमेनिंग किसको मिला होगा, सी को मिला होगा, सी को मिले होंगे दो सौ रुपए, ठीक है। और सी के बारे में ही पूछा है, तो इसी पे हम लोग खेलना शुरू करेंगे कि दो सौ तो पांच सौ रुपए कब मिलते हैं, जब दस हजार रुपए इन्वेस्टमेंट होता है। तो दो सौ रुपए जब मिल रहा है तो इन्वेस्टमेंट कितना है, एकाकी नियम भी कह सकते हैं इसको, रेशियो से भी निकाल सकते हैं, ठीक है। एक की वैल्यू फाइंड आउट करना, दस हजार रुपए divided by five hundred into two hundred, ठीक है, इससे डिवाइड कर देते हैं, ये हमारा आंसर आया था। दो दूनी चार, चार हजार रुपए तुम्हारा आंसर आ गया, बिल्कुल सही है। वैसे भी देखा जाए तो अगर देखो दस हजार में से इसको एक हजार मिलता तो इसका दसवां हिस्सा होता, क्योंकि पांच सौ मिल रहा है इसका मतलब बीसवां हिस्सा हो रहा है, ठीक है। यानी जितनी भी पूंजी लगाएंगे आप लोग आपको उसका वन बाय ट्वेंटी मिलेगा। तो यहाँ पे जो मिल रहा है उस पूंजी जो कितनी लगाई होगी, ट्वेंटी टाइम्स मोर लगाई होगी, बीस गुना लगाई होगी, तो बीस से मल्टीप्लाई कर देना आंसर आ जाएगा, ठीक है।